हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel DINESH BIOLOGY classes पर। बच्चों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद बोर्ड परीक्षा 2023 की परीक्षा में विज्ञान विषय में आने वाले संभावित प्रश्नों के बारे में। बच्चों, आप इस बार की परीक्षा में एक 20 अंक का ओ एम आर पर प्रश्न हल करेंगे जो एक एक अंक के होंगे और शेष प्रश्न 50 अंकों का होगा जो कि डिस्क्रिप्टिव टाइप का होगा। इसमें भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान से सभी अति लघु, लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्न शामिल होंगे। इस प्रकार से आप 20 अंक ओ एम आर पर प्राप्त करेंगे और 50 अंक आप अपनी कॉपी से प्राप्त करते हैं, तो टोटल आपका पूर्णांक 70 अंक का होगा। इसमें से आप कुछ विशिष्ट प्रश्नों का हमने समावेश किया हुआ है, जिसको अगर आप सही से अध्ययन करते हैं तो इनके विज्ञान विषय में आने की पूर्णतः संभावना है। आइए जान लेते हैं। पहला खंड है फिजिक्स से भौतिक विज्ञान। इसमें प्रकाश के अपवर्तन संबंधी स्नेल का नियम, ये थोड़ा सा इम्पॉर्टेंट में रहेगा। क्रांतिक कोण और माध्यम के अपवर्तनांक में संबंध, ये भी क्वेश्चन इम्पॉर्टेंट में रहेंगे। तथा बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट में उत्तल लेंस अथवा अवतल लेंस के लिए सूत्र one upon B minus one upon U बराबर वन अपान एफ का निगमन करने का होता है। इसमें से एक लॉन्ग क्वेश्चन अवश्य पूछा जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है दर्पण संबंधी अथवा लेंस संबंधी आंकिक प्रश्न। इसमें आपको उत्तल लेंस अथवा अवतल लेंस या दर्पण के जो भी आंकिक प्रश्न है, फोकस दूरी और वस्तु से दूरी, प्रतिबिंब की दूरी, ऊंचाई, ये ऐसे प्रश्न आपके क्वेश्चन पेपर में पूछे जाने की संभावना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक मानव नेत्र। मानव नेत्र से बस आपका अति लघु क्वेश्चन बन सकता है या तो विकल्पीय प्रश्न बन सकता है। नेत्र संबंधी दोष जैसे दूरदृष्टि दोष और निकट दृष्टि दोष में से कोई एक दोष अवश्य हो सकता है, ये एग्जाम में आपको मिलेंगे। और नेक्स्ट टॉपिक है हमारा विद्युत से है, प्रतिरोधों के श्रेणी क्रम और समांतर क्रम में संयोजन के लिए सूत्र का निगमन करना। जो ये क्वेश्चन है इस बार महत्वपूर्ण भी है और मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत मोटर की संरचना, कार्यविधि और उसके सिद्धांत का सचित्र वर्णन करना है। नेक्स्ट विद्युत से ही है, धारावाही चालक पर चुंबकीय क्षेत्र के कारण लगने वाले बल का सूत्र आप जानते हैं, यह बराबर B I L sine theta. ये आपको सूत्र का निगमन करना है। इसके साथ ही साथ इसी ही पार्ट से फ्लेमिंग के दाएं और बाएं हाथ का नियम, इसे भी आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और लास्ट में आप देखेंगे पाठ के इस एंड में भौतिक विज्ञान का ही टॉपिक रहता है, ऊर्जा के लाभ। तो ऊर्जा के स्रोत में से सौर ऊर्जा के क्या-क्या लाभ हैं और उसका किन क्षेत्रों में यूज होता है। गंगा सफाई योजना, इसका एक क्वेश्चन या तो अतिलघु में या तो बहुविकल्पीय में पूछा जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है टॉपिक केमिस्ट्री से। तो केमिस्ट्री के खंड में आप जानेंगे विभिन्न अभिक्रियाएं। अभिक्रियाओं में योगात्मक अभिक्रिया और द्विविस्थापन है, रेडॉक्स अभिक्रिया, इसके साथ साथ ऊष्मा क्षेपीय अभिक्रिया, ऊष्मा शोषी अभिक्रिया, ऑक्सीकरण एवं अपचयन अभिक्रिया, ये सभी जो अभिक्रियाएं हैं इम्पॉर्टेंट में रहेंगी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक में है धावन सोडा बनाने का रासायनिक समीकरण, बेकिंग सोडा बनाने की विधि एवं रासायनिक गुण, उसके उपयोग आदि ऐसे प्रश्न इस टॉपिक से बनेंगे। थोड़ा सा यहाँ मिस्टेक हो गया लिखने में, बन गया है वो यहाँ पर, इसलिए ये रहेगा बेकिंग सोडा। नेक्स्ट टॉपिक हमारा रहेगा धातु निष्कर्षण से। तो धातु निष्कर्षण में से कॉपर के प्रमुख अयस्क, कॉपर के कौन-कौन से अयस्क होते हैं, इनका आपको सही से पढ़ लेना है।
कापर के अयस्कों के साथ साथ कापर के धातु के निष्कर्षण एवं भर्जन प्रगलन की होने वाली अपक्रियाएं। हो सकता है कि भर्जन और प्रगलन में से अंतर पूछ सकता है अथवा कापर धातु के निष्कर्षण में जो विभिन्न विधियां आती हैं, भर्जन, प्रगलन, सांद्रण या बेसेमरीकरण का होता है, ये सब अपक्रियाएं इसमें से शामिल होती हैं। और इसी ही टॉपिक से रहेगा एक टॉपिक है मिश्र धातु का। तो मिश्र धातु भी आपकी काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। जैसे तांबा और जस्ता मिला करके क्या बनेगा, इसमें से एक या दो अति लघु में भी अथवा बहुविकल्पी प्रश्न बन सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है कार्बन की संरचना से कार्बन की चतुष्फलकीय प्रकृति, tetrahedral shape of the carbon, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। एल्केन, एल्कीन, एल्काइन का सामान्य सूत्र और इनसे बनने वाले उत्पाद और इन्हीं उत्पादों के आधार पर आईयूपीएसी नेम जो होते हैं ये बनेंगे। ये तो आना फिक्स है आईयूपीएसी नाम। इसी के साथ ही साथ क्या होता है जब या कैसे प्राप्त करेंगे, ये जो प्रश्न है ये भी दो क्वेश्चन इसमें से अवश्य आने फिक्स हैं। टिप्पणी की बात कर लेते हैं तो टिप्पणी लिखने के लिए साबुनीकरण की क्रिया और एस्टरीकरण की क्रिया, यहाँ थोड़ा सा लिखने में उल्टा हो गया है, और बहुलीकरण की क्रिया, इनमें भी टिप्पणी आ सकती है। मेंडलीफ की आवर्त सारणी वाले टॉपिक में से विकर्ण संबंध, संक्रमण तत्व, ये टॉपिक आपके लिए टिप्पणी में इंपॉर्टेंट रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है मेंडलीफ की आवर्त सारणी में वर्गों एवं आवर्तों के मुख्य लक्षण। ऐसे कौन-कौन से तत्व हैं जो अगले धातुओं से या किसी अन्य तत्वों से अपना संबंध दर्शाते हैं, या तत्वों के परमाणु क्रमांक बढ़ने पर उनकी परमाणु त्रिज्या में क्या अंतर आता है, क्या फ़र्क पड़ता है, उनकी संयोजकताओं में क्या अंतर रहता है, वर्गों में अथवा आवर्तों में आगे बढ़ने पर दाएँ बाएँ ऊपर नीचे होने पर उसमें क्या-क्या विशेषताएँ आती हैं, ये आपको पढ़ना है और अच्छे से पढ़ लेना है। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में से एक क्वेश्चन आना इस बार फिक्स है, ये रहेगा ही।
प्रश्नों की इस श्रृंखला में अगला खंड है जीव विज्ञान से। तो बायोलॉजी सेक्शन में आप मुख्य रूप से पढ़ लीजिएगा मनुष्य की आहार नाल या पाचन तंत्र। यहाँ पर ये अथवा रहेगा, क्योंकि आहार नाल पाचन तंत्र का ही हिस्सा होता है। मनुष्य की आहार नाल या पाचन तंत्र का सचित्र वर्णन करना आएगा। ये क्वेश्चन इस बार के लिए इम्पॉर्टेंट में रहेगा। और मनुष्य की आहार नाल से संबंधित पाचक ग्रंथियाँ, ये तो इम्पॉर्टेंट कह सकते हैं कि मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट में से स्टार बना करके आप ढंग से और अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। जैसे लार ग्रंथियाँ, इनकी संख्या, इनमें निकला स्राव क्या होता है, इसमें से कौन से एंजाइम निकलते हैं, यकृत क्या होता है, यकृत के कार्य और अग्न्याशय। अग्न्याशय को आप जानते हैं, इसे कहा जाता है मिश्रित ग्रंथि, मिक्स ग्लैंड कहते हैं इसको। इसमें से क्वेश्चन आने की संभावना है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा हृदय की बाह्य एवं आंतरिक संरचना। इसमें से भी प्रश्न एक आना तय है और इसको भी आप स्टार बना करके लिख लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा है वृक्क की संरचना, स्ट्रक्चर ऑफ किडनी और नेफ्रॉन की संरचना। नेफ्रॉन क्या होता है, उसके कार्य क्या होते हैं। और इसी ही टॉपिक से मूत्र का रंग पीला क्यों होता है, इसमें कौन सा पिगमेंट होता है, ये प्रश्न बनने की संभावना है। नेक्स्ट और हमारा मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है प्रकाश संश्लेषण, फोटोसिंथेसिस, ये क्या होता है, इसकी परिभाषा देना है और इसका रासायनिक समीकरण देना होता है। इसके अलावा इस प्रश्न के साथ ही साथ इसको सिद्ध करने के लिए कुछ और भी प्रश्न जुड़ सकते हैं, जैसे कैसे सिद्ध करेंगे कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन गैस मुक्त होती है, अथवा कैसे सिद्ध करना है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रयोग में आती है, या कैसे सिद्ध करोगी कि मंड का निर्माण होता है। ये जो क्रियाएं हैं इन पर भी प्रश्न बन जाते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण भी इस बार मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट में रहेगा। नेक्स्ट हमारा है पौधों में कायिक जनन। इसमें से कोई एक टॉपिक आपका पूछा जाएगा। परागण की क्रियाविधि और आवृतबीजी पौधों में द्विनिषेचन की क्रियाविधि, यह क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट में रहेगा। साथ ही साथ नर अथवा मादा का जनन तंत्र ये हो सकता है, अथवा नर अथवा मादा के गौण लैंगिक लक्षण, इस पर प्रश्न बनेंगे। और साथ ही साथ अगला टॉपिक हमारा है मेंडल के नियम। मेंडल के आनुवंशिकता के नियम में मोस्टली आपका प्रभाविता का नियम और पृथक्करण का नियम, स्वतंत्र व्यूहन का नियम, इसमें से प्रश्न बनेंगे। और साथ ही साथ इसमें से प्रश्न एक अजीब सा भी दे सकता है, प्रभाविता और पृथक्करण के नियम को कहता है एक संकर क्रॉस, ये आपका हो जाता है एक संकर क्रॉस। तो पूछ सकता है कि एक संकर क्रॉस पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए अथवा एक संकर क्रॉस के विभिन्न सिद्धांतों का उपयोग करते हुए इसे आप रेखा चित्र की सहायता से वर्णन कीजिए। तो नेक्स्ट हमारा है अगला, इसी में स्वतंत्र व्यूहन का नियम, इसे जो है द्विनिस द्विसंकर क्रॉस कहते हैं। द्विसंकर क्रॉस, इसके बेस पर भी प्रश्न बन जाता है कि द्विसंकर क्रॉस को रेखा चित्र की सहायता से इसकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो आप यहाँ पर द्विसंकर और एक संकर, एक संकर में आप पौधे के सिर्फ एक लक्षण को ध्यान में रखते हुए क्रॉस कराते हुए इसका रेखाचित्र खींचते हैं, जबकि स्वतंत्र व्यूहन के नियम में आप पौधे के दो लक्षणों को ध्यान में रखकर उसके क्रॉस पैटर्न को दर्शाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आप अगला देखेंगे टॉपिक है आनुवंशिक रोग। इस रोग में से हीमोफीलिया और वर्णांधता, ये दो ऐसे रोग होते हैं जिन पर छोटे से अंक आपके प्रश्न बन जाते हैं और ये अतिलघु में अथवा बहुविकल्पीय में इनमें से कोई एक क्वेश्चन आपका अवश्य मिलेगा। और नेक्स्ट है हमारा समजात अंग और समरूप अंग, इसे भी आपने अच्छे से पढ़ा हुआ है, इसे आप और एक बार अच्छे ढंग से पढ़ लीजिएगा। अवशेषी अंग भी जोड़ दे सकते हैं इसी में, अवशेषी अंग क्या होते हैं, ठीक है। तो अवशेषी अंग और समजात अंग, समरूप अंग, ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट में रहेंगे। और लास्ट हमारा टॉपिक है डार्विनवाद अथवा लैमार्कवाद। डार्विन ने प्राकृतिक चयन के सिद्धांत को दिया है और लैमार्क ने अपनी पुस्तक फिलॉसफी जूलॉजिक में प्राकृतिक चीज़ों का और जैव विकास को समझाया हुआ है। तो जैव विकास के प्रमाण में भी आप जो है यहाँ पर जैसे समजात अंग, समरूप अंग, अवशेषी अंग, जीवाश्म से प्रमाण और भी आनुवंशिकी से प्रमाण आदि ऐसे टॉपिक हैं जिन पर आप अपना नोट्स अच्छे से लिख करके अच्छे से अच्छा अंक प्राप्त कर सकते हैं। बच्चों, आशा करता हूँ कि आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी और अपने इस जानकारी को अपने और भी मित्रों के पास भी शेयर कीजिएगा, जिससे अगले व्यक्ति को भी लाभ प्राप्त हो सके। Thanks for watching.